Hello guys, welcome back to another video. यार कल है हमारी वीकली एक्सपायरी और हम आज बात करने वाले कि कल एक वीकली एक्सपायरी में क्या हो सकता है, Banknifty कहाँ जा सकता है, Nifty कहाँ जा सकता है। और आपने देखा होगा आज के दिन है, आज मार्केट में दो परसेंट का फॉल आया था because यहाँ पे जो रेपो रेट्स है उसमें ज़ीरो पॉइंट फोर्टी परसेंट बढ़ा दिए गए। बट एक चीज़ यहाँ पे थोड़ी सी मतलब थोड़ी स्ट्रेंज लगी कि आज हमारे मार्केट गिर रहे थे बट यूएस में डाउ जोन्स चढ़ रहा था। तो बहुत ही मिक्सअप सिनारियो है। आज बात करेंगे क्या हो सकता है आज कल कल के दिन के अंदर, कल वीकली एक्सपायरी है तो क्या हो सकता है, कौन सी रेंज में जाना चाहिए। और हमने पिछला I think Thursday जब मंथली एक्सपायरी थी तब हमने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने बताया था कि यार इस मंथली एक्सपायरी में मार्केट उस दिन चढ़ी थी। मैंने बोला यार इतना मार्केट चढ़ा हुआ है तो उसको ये हम नहीं मान सकते because monthly expiry में होता क्या है, कभी कभी मार्केट बहुत ज़्यादा अप हो जाता है, कभी कभी बहुत ज़्यादा डाउन होता है, बट that doesn't mean कि वो दूसरे दिन उसी रेंज या उससे ब्रेकआउट करके आगे जाए। तो हमने उसी टाइम बात करी थी भाई कि मार्केट में आप ये नहीं मान सकते कि मार्केट यहाँ से चढ़ेगा। तो आपने ये देखा, एक बार जाके देख लो, उसके बाद मार्केट फॉल हुआ था। उसके बाद मैंने ये भी बताया था कि यहाँ से इस रेंज को अगर कट नहीं कर पाया तो मार्केट will be fall, और ऑलमोस्ट वही चीज़ हुई थी। आज हम बात करने वाले कल क्या हो सकता है उसके बारे में, क्योंकि कल भी है हमारी एक्सपायरी और एक्सपायरी में काफ़ी एक्साइटेड होता हूँ मैं, क्योंकि काफ़ी सही सिनेरियो रहता है एक्सपायरी के दिन में। तो थोड़ा सेटअप मैंने यहाँ पे किया हुआ है, मतलब ऑलमोस्ट कैमरा वैमरा लगा के जिस-, जिससे कि आपको थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी मिल सके। और स्क्रीन भी हमारा यहाँ पे वन टू थ्री स्टार्ट। सो हमने यहाँ पे पहले हम बात करते हैं Nifty की। Nifty यार बेसिकली देखो बहुत सिंपल है, क्योंकि Nifty के अंदर, ज़्यादातर आज Nifty बहुत ज़्यादा फॉल हुआ है। तो देखो यहाँ पे Nifty ने बॉटम बनाया था, जो बनाया था सोलह हज़ार छः सौ सोलह। तो इसको थोड़ा सा अगर ऊपर कर लेते हैं हम, राइट। तो हमने यहाँ पे बॉटम आज फेस किया सोलह हज़ार छः सौ बीस के आसपास। अभी मैं इसको अगर वन डे लगाऊँ तो आप यहाँ पे देख एक चीज़ देख सकते हो कि अगर मैं इस लाइन को हटा दूँ तो ये सीपीआर के पास एग्जैक्ट इसने सीपीआर के पास इसने टच किया, मतलब सपोर्ट लिया, because CPR एक वॉल की तरह काम करता है, तो ऑब्वियसली कि सीपीआर के पास सपोर्ट लेना एक बनता ही है। अब बात करते हैं कि कल कितने तक जा सकता है। देखो रेपो रेट तो ऑलमोस्ट चेंज हो गया, मतलब zero point forty percent repo rates बढ़ाए गए, तो थोड़ा सा मार्केट you know मतलब डाउन साइड की तरह रहेगा। बट अगर देखो मार्केट अगर कल सोलह हज़ार पाँच सौ पे डायरेक्टली खुलता है, राइट, अगर ये कल सोलह हज़ार पाँच सौ, ये मेरी एक रेंज है, इस रेंज में डायरेक्टली खुलता है तो मैं इमीडिएटली, मैं इमीडिएटली बाइंग के लिए सोचूंगा, because सोलह हज़ार पाँच सौ से मुझे नहीं लगता है नीचे की साइड जाएगा, राइट। अगर सोलह हज़ार पाँच सौ से नीचे जाता है, मतलब खुल, खुलते ही ये सोलह हज़ार चार सौ के आसपास जाता है, तो मैं ट्रेड नहीं लूँगा, because तब मैं मुझे थोड़ा सोचना पड़ेगा कि मैं क्या, because ये हमारी एक्सपेक्टेशन से थोड़ा सा नीचे खुला है, सोलह हज़ार पाँच सौ पे खुल रहा है तो मैं डेफिनेटली बाई करूँगा, because ये बहुत ही अच्छा सपोर्ट है। बट अगर इससे सोलह हज़ार पाँच सौ पहुँचा है और उससे नीचे, नीचे खुला हुआ है, that means कि ये यहाँ पे जो बायर्स थे वो कम, कन, मतलब कन्वर्ट हो गए सेलिंग के साइड पे, because काफ़ी सारे लोगों की पोजीशन रिवर्स हो जाएगी। तो इसीलिए मैं यहाँ से थोड़ा सा सोचूंगा कि कौन सी डायरेक्शन में जाना चाहिए, because ये इतना बड़ा शार्प फॉल आया तो, अ, हो सकता है कि दूसरे दिन भी थोड़ा सा और नीचे से की साइड से खुल सकता है। अब बात करते हैं दूसरे सिनारियो के ऊपर कि यहाँ पे एक सिनारियो ये बन सकता है कि यहाँ पे मार्केट ओपन होते ही, मतलब अगर शुरू होता है उससे ही तुरंत ये गैप अप थोड़ा सा खुले और ये खुले सोलह हज़ार के लेवल के आसपास। तो ये वाला जो हमारा लेवल है, ये वाली जो लाइन है सोलह हज़ार आठ सौ का लेवल, इस लाइन के पास अगर खुलता है तो भी we will wait because because कि सोलह हज़ार आठ सौ पे ये डायरेक्ट खुला है that means यहाँ से सीधा सीधा सेलिंग प्रेशर आएगा because ये हमारा हो जाता है एक रेजिस्टेंस लेवल। तो हमारी जो कल की रेंज होगी वो सोलह हज़ार पाँच सौ से लेके सोलह हज़ार आठ सौ की रेंज होगी, राइट। ये सोलह हज़ार आठ सौ की रेंज होगी। इसी के बीच में मेरे हिसाब से मार्केट साइडवेज जा सकता है कल के दिन के अंदर। अगर कल के दिन के अंदर इस दोनों के साइड से अगर कुछ भी कहीं से भी अगर इसको निकल के इससे ब्रेकआउट देता है या फिर इससे नीचे जाता है तो we will go on a selling side and we will go on a buying side, अगर ये इससे ऊपर जाता है तो। बाकी मुझे लगता है कि कल के दिन के मार्केट सीधा सीधा साइडवेज ही जाएगा, यहाँ से यहाँ साइडवेज जाएगा, because की ज़्यादा मूवमेंट हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। मार्केट में ऑलरेडी फियर है, अगर यूएस में मार्केट के अंदर कुछ ऐसा या कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आ जाती है तभी ये इसको क्रॉस करेगा, तब तक we will on down side. So अभी मैंने Nifty का 15 मिनट का चार्ट यहाँ पे ओपन कर दिया है और यहाँ पे 15 मिनट में आप देखो एक चीज़ यहाँ पे आपने नोटिस करी होगी, ये वाला जो लेवल है this one, यहाँ से फॉलिंग आया है, इस जगह से फॉलिंग आया है। तो अगर कल के दिन के अंदर मार्केट यहाँ से ही स्टार्ट हो तो ऑब्वियसली ये थोड़ा सा साइडवेज ही जाएगा और इसके बाद ये ब्रेकआउट होगा। तो ये हमारा सीपीआर जो है ये वाला, ये हमारा एक रेजिस्टेंस लेवल, बट इतने ऊपर जाने के चांसेस काफ़ी कम लग रहे हैं मुझे। ज़्यादा से ज़्यादा ये फ्लैट खुल सकता है या फिर डाउन साइड खुल सकता है। अगर मैंने बोला डाउन साइड खुलेगा सोलह हज़ार पाँच सौ पे तो we will immediately by. अगर सोलह हज़ार मतलब सोलह हज़ार आठ सौ के आसपास खुलता है then we will wait, because कि सोलह हज़ार आठ सौ के बाद ऑब्वियसली सेलिंग आना चाहिए। तो इतने तक हम गिन सकते हैं। अब बात करते हैं Banknifty की, राइट। Banknifty में काफ़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ बन रही है कि आप यहाँ पे देखो, जो मई महीने ट्वेंटी एथ मई को जो बॉटम बना था वही बॉटम आज इसने बनाया हुआ है Banknifty ने। मतलब ऑलमोस्ट पूरा अप्रैल महीना हमारा बस ऐसे ही गया है, आप देख सकते हो, up down up down up down, बस ऐसे ही, मतलब सिर्फ हमारे साथ गेम खेली गई है, तो कुछ ज़्यादा हुआ नहीं है। तो ऑब्वियसली मई महीने के अंदर आपने चांस बढ़ सकते हैं मई महीने के अंदर कि आपका कुछ बेनिफिट हो जाए, because मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि मई महीने के अंदर अपसाइड का मूवमेंट देखने के लिए मिल सकता है, because इससे ज़्यादा मार्केट डाउन जाने की, हाँ अगर जैसे ये न्यूज़ वगैरह, because आज के दिन का फॉल किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया होगा इतना ज़्यादा फॉल आएगा, because किसी को नहीं पता था कि आरबीआई से क्या न्यूज़ आने वाली है। तो ज़ीरो पॉइंट फोर्टी परसेंट जो रेपो रेट में चेंजेस हुए किसी को नहीं पता था, तो इस वजह से फॉल आई। थोड़ा सा वैसे भी डरा हुआ था और उसमें से और एक न्यूज़ आई और ज़्यादा डर गए लोग, ठीक है। तो अभी के टाइम पे थोड़ा सा डाउन साइड, बट मई महीने में कभी भी किसी भी टाइम पे ब्रेकआउट, because इससे नीचे तो obviously Banknifty almost over sold है। तो Banknifty की बात करें जहाँ तक हम, तो इसको अभी बात करते हैं। Banknifty में हम यहाँ पे देखो पंद्रह मिनट का यहाँ पे हमने चार्ट खोल के रखा है। अभी इसको मैं वन मिनट वन डे का कैंडल लगा देता हूँ। सेम चीज़ यहाँ पे आप देखने को मिलती, पिछले मंथ का जो सीपीआर था उसको यहाँ पे मिडल बैंड को मिडल बैंड को इसने आज के दिन में टच किया है, जब Nifty में लोअर बैंड था। Banknifty में ऑलमोस्ट ये जो न्यूज़ है वो कुछ दिन के लिए मार्केट, अगर कुछ पॉजिटिव न्यूज़ नहीं आया जब तक तो ये न्यूज़ थोड़ी सी इफेक्ट कर सकती है Banknifty को। तो Banknifty हम बांध के चलते हैं कि ये पैंतीस हज़ार छः सौ पे अगर ये ओपन होता है, पैंतीस हज़ार छः सौ, जो कि अभी आज के टाइम पे ये ओपन क्लोज क्लोजिंग इसका है पैंतीस हज़ार तीन सौ तीस, पैंतीस हज़ार छः सौ पे ओपन होता है तो इमीडिएटली सेलिंग, इमीडिएटली सेलिंग। मैं क्यों इमीडिएटली सेलिंग बोल रहा हूँ, राइट, यहाँ पे क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑलमोस्ट एक एक लाइन मैंने ड्रॉ करी because कि ये हमारा एक रजिस्टेंस बन जाता है। अगर ये पैंतीस हज़ार कौन सा लेवल था हमारा, पैंतीस हज़ार छः सौ का लेवल, इस लेवल के आसपास अगर निकलता है तो हम इमीडिएटली सेलिंग के साइड, सेलिंग मीन्स ज़्यादा सेलिंग तो नहीं, बट हाँ कि जब तक ये पैंतीस हज़ार तीन सौ पे वापस ना जाए, तीन सौ पॉइंट का ऑलमोस्ट मूवमेंट हम कैचअप कर लेंगे। मान के चलो अगर ये ओपन होता है ऑलमोस्ट इस लाइन के आसपास, एक बार मैं इसको पंद्रह मिनट पे खोल देता हूँ। मान के चलो कि कल ही ऑलमोस्ट इस लाइन के आसपास खुलता है जो कि हमारा पैंतीस हज़ार नौ सौ पे, पैंतीस हज़ार नौ सौ पे जब भी ओपन होता है तो यहाँ पे सोचने वाली बात ये आती है, वैसे तो ओपन होने के चांसेस बहुत कम लग रहे हैं, बट अगर पैंतीस हज़ार नौ सौ पे हो रहा है तो कम क्वांटिटी में सेलिंग कर सकते हैं। कम क्वांटिटी क्यों बोल रहा हूँ, क्यों क्यों ज़्यादा नहीं बोल रहा हूँ, because कि यहाँ पे काफ़ी लोगों ने शॉर्ट करके रखी होगी, तो यहाँ पे थोड़ा सा फाइटिंग वाला माहौल हो जाएगा, बट ये चांसेस काफ़ी मुझे कम लग रहे हैं। तो अगर ये पैंतीस हज़ार छः सौ पे ओपन होता है तो हम इमीडिएटली सेलिंग के साइड देख के हम पैंतीस हज़ार तीन सौ तक मूवमेंट देख सकते हैं। और अगर फ्लैट ओपन होता है कल, क्योंकि कल के टाइम में एक्सपायरी है तो मोस्टली चांस है कि ये मार्केट साइडवेज जाए और खाली प्रीमियम डीके करे, तो ज़्यादा इस पर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। और अगर कोई बंदा बहुत ही सेफ खेलना चाह रहे हो तो ये एक्सपायरी को अवॉइड कर सकता है, because expiry के टाइम में ज़्यादातर मैंने बोला है और मैं ये चीज़ कहता हूँ कि एक्सपायरी के टाइम में ज़्यादातर होता क्या है कि जो मूवमेंट नहीं है वो मूवमेंट भी हो जाती है। जैसे पिछली मंथली एक्सपायरी में अपसाइड का मूवमेंट नहीं था, फिर भी अपसाइड मूवमेंट आ गया एंड फ्राइडे को वापस से डाउन साइड, तो जो मूवमेंट नहीं होनी चाहिए वो मूवमेंट भी होती है। जहाँ तक आप सोच सकते हो इतने तक गिरेगा उससे भी ज़्यादा गिर सकता है। तो एक्सपायरी में थोड़ा सा you know मतलब माहौल और लिक्विडिटी और प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, तो जो लोग अगर चाहे अवॉइड करना वो अवॉइड कर सकता है। पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था कि कुछ दिन अवॉइड कर लो मार्केट को, मतलब मई महीना जब तक नहीं आ जाता तब तक अवॉइड कर लो। अभी मई महीना आ चुका है, बट आज एक रेट का एक फोर्टी परसेंट का जो रेटिंग का है उसके वजह से थोड़ा सा मतलब हिल गया है, लोगों को थोड़ा डर हो गया है। तो बहुत ही कम क्वान्टिटी में ट्रेड कर सकते हो एक्सपायरी के लिए। बाकी मैं बोलूँगा फ्राइडे से ट्रेड स्टार्ट कर सकते हो, बिकॉज फ्राइडे के बाद, क्योंकि कल एक्सपायरी है, कल का दिन इसीलिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज कल एक रेंज हमें डिसाइड होगी कल क्या हो सकता है। अगर कल मान लो कि अपसाइड मूवमेंट आ रही है या फिर डाउन साइड, तो उस टाइम हम देख सकते हैं कि बायर्स का ज़्यादा प्रेशर है या फिर सेलर्स का है, तो उस हिसाब से प्लानिंग कर सकते हैं फ्राइडे को। कल का दिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। तो होपफुली आपको इस पूरे इसके अंदर समझ में आ गया होगा। दस बज चुके हैं, होपफुली मैं साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास ये वीडियो डालने की ट्राई करता हूँ। मिलता है अपना नेक्स्ट वीडियो के अंदर। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आते होंगे, आपको थोड़ी सी वैल्यू मिली होगी। एंड अगर आप नहीं देखते तो प्लीज़ जाके देखा करो, बिकॉज जो भी चीज़ें मैं यहाँ पे बताता हूँ वो चीज़ यहाँ पे पॉसिबल होती है। तो आपका थोड़ा सा बस मतलब हेल्प हो जाएगा कि क्या मतलब एक डायरेक्शन मिल जाएगा। मैं नहीं बोल रहा कि मेरी जो चीज़ें हैं वो आप मानो, मेरा प्लान ये रहता है कि मैं ये करने वाला हूँ। आपको सर अगर उसमें ऐसा लगता है आपको कि मुझे भी ये चीज़ में कम क्वान्टिटी में जाना है तो आप जा सकते हो, बट इसमें कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है कि जाओ ना जाओ क्या करो, बस मैं क्या करने वाला हूँ वही चीज़ मैंने यहाँ पे आपको बताने की कोशिश करी है। तो होपफुली होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and stay tune.